नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एक नई वीडियो के साथ। आज मैं आपके लिए हिंदी के कुछ इंपॉर्टेंट MCQ लेके आया हूं। I hope आपके लिए बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण रहेंगे। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं पहले क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है, सुगम का विपरीतार्थक है। ऑप्शन है विषम, निर्गम, दुर्गम या अगम। फटाफट से इसका राइट आंसर बताना है क्या होगा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दुर्गम। चलिए नेक्स्ट सवाल की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, अर्थ का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है हमारे पास स्वार्थ, व्यर्थ, अनर्थ, ऑप्शन डी परमार्थ। फटाफट से इसका राइट आंसर चूज करना है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अनर्थ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 3, आलसी का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है मेहनती, फुर्तीला, चेतनायुक्त, ऑप्शन डी उद्यमी। इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी उद्यमी। ठीक है, आपको याद रखना है, बहुत महत्वपूर्ण सवाल है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 4, कीर्ति का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है अपकीर्ति, ऑप्शन बी निंदा, प्रतिष्ठा या स्तुति। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए अपकीर्ति। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 5, आकाश का विपरीतार्थक शब्द है। पृथ्वी, पाताल, धरा, धरती। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी पाताल। आकाश का विपरीतार्थक शब्द होता है पाताल। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 6, रात का पर्यायवाची शब्द बताना है। ऑप्शन है रैन, बैन, हलाहल या धात्री। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए रैन होता है पर्यायवाची रात का। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्वेश्चन नंबर 7 है, तालाब का पर्यायवाची शब्द बताना है। सरोवर, बिंब, तुरंग, सलील। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सरोवर, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट सवाल हमारा क्वेश्चन नंबर 8 है, हाथी शब्द का पर्यायवाची है। ऑप्शन है कुंजर, मुधार, केसरी, मारुत। राइट आंसर बता दूं ऑप्शन ए हो जाता है कुंजर। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 9 है, पर्वत का पर्यायवाची शब्द है। तुड़ाग, गिरी, केतु, अंबुज। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी गिरी, पर्वत का पर्यायवाची शब्द होता है। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 10 है, प्रेम का पर्यायवाची है। ऑप्शन है मंजुल, अनुराग, दिवाकर, मारुत।
राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी अनुराग, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 11, मलिन का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है निर्मल, निर्मिला, गंदा, निर्णय। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए निर्मल। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 12 है, रोगी का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है रोग, स्वास्थ्य, नुकसान, हार। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी स्वास्थ्य। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 13, प्रशंसा शब्द का विलोम शब्द बताना है आपको। ऑप्शन है अपमान, भलाई, निंदा, बड़ाई। राइट आंसर बता दूं ऑप्शन सी हो जाता है निंदा। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 14, धीर का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है पसना, अधीर, दानव, चलना। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी अधीर। धीर का विपरीतार्थक हो जाता है अधीर, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 15, मान शब्द का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है अपमान, प्रमाण, प्रमाणित या कंपन। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए मान का होता है विपरीतार्थक अपमान। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 16, विषम का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है ज्यादा, सम, नीला, कम। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी सम। विषम का होता है विपरीतार्थक सम। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 17 है, खून का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है खूनी, वंशज, नाला, शोणित। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन डी शोणित। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 18 है, पुष्प शब्द का पर्यायवाची शब्द है। नूतन, कुसुम, रस या रति। राइट आंसर हो जाता है पुष्प का पर्यायवाची हो जाएगा ऑप्शन बी कुसुम। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 19 है, सरस्वती का पर्यायवाची शब्द है। ऑप्शन है अंबिका, रमा, शारदा, उमा। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी शारदा। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 20, अमृत का पर्यायवाची शब्द है। पीयूष, गगन, उत्कर्ष या कलश। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पीयूष। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 21 है, पत्नी का पर्यायवाची शब्द बताना है। ऑप्शन है अंबा, अराती, ऑप्शन सी धारा या चपला।
राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी धारा। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 22, तीव्र का विपरीतार्थक शब्द बताना है। ऑप्शन है धीमा, मधुर, स्थायी या द्रुत। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए धीमा। तीव्र का विपरीतार्थक हो जाएगा धीमा। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 23, भूषण का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है प्रदूषण, विभूषण या दूषण या हर्ष। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी दूषण। भूषण का विपरीतार्थक हो जाएगा ऑप्शन सी दूषण। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 24 है, तरुण का विपरीतार्थक शब्द है। ऑप्शन है तरुणी, तरुण, वृद्ध या प्रौढ़। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी प्रौढ़। ठीक है, आपको याद रखना है। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 25, देव का विपरीतार्थक शब्द है दानव, दैत्य, राक्षस या नृशंस। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए दानव। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 26 है, कौवा का पर्यायवाची बताना है। ऑप्शन है पिशुन, वनप्रिय, काक, ऑप्शन डी काम। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी काक। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 27 है, द्विज का पर्यायवाची शब्द बताना है। ऑप्शन है ब्राह्मण, ऑप्शन बी कमल, दांत या पक्षी। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन ए ब्राह्मण। ठीक है, चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा क्वेश्चन नंबर 28 है, बताना है आपको हिम का पर्यायवाची शब्द है हिमा, बर्फ, गर्व या चंदन। राइट आंसर हो जाता है ऑप्शन बी बर्फ। चलिए नेक्स्ट सवाल है हमारा 29, नाग का पर्यायवाची शब्द है पर्वत, सर्प, हाथी या सूर्य। ऑप्शन बी राइट हो जाएगा सर्प। ठीक है, चलिए इस वीडियो का लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30, जलज का पर्यायवाची शब्द क्या है? ऑप्शन है कमल, चंद्रमा, मछली या सूर्य। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए कमल। ठीक है, तो यह थे आज की वीडियो के 30 सवाल। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना। धन्यवाद।